Language development of the child, module number 203, language development in India. Dear student, मुझे इस मॉड्यूल में आपसे Language Development in India के बारे में बात करनी है। इंडिया में बहुत बड़ा मुल्क है ये, लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी इन इंडिया के विद ओवर 1600 लैंग्वेजेस, यानी इतना बड़ा मुल्क है, यहाँ 1600 के करीब ज़ुबानें बोली जा रही हैं पूरे मुल्क में। और लेकिन उनकी मेजर लैंग्वेजेस जो हैं हिंदी, बंगाली, तमिल, तेलुगु, मराठी, गुजराती एंड उर्दू। इसके अलावा और सैकड़ों ज़ुबानें होंगी जो उनकी इलाकाई, क्योंकि देखें ये 26 स्टेट्स वाला सूबों वाला मुल्क है और जिसमें लैंग्वेजेस का आप देखें डाइवर्सिटी भी इसी तरह से होगी। सो रीजनल लैंग्वेजेस जो हैं वो लैंग्वेज डेवलपमेंट में बड़ा वाइटल रोल अदा करती हैं उनकी कल्चरल आइडेंटिटीज़ को सेव करने में। और and fostering inclusive language development practices, तो वो बच्चों में जो इंक्लूसिव लैंग्वेजेस है, यानी कोई भी ऐसा नहीं है कि यहाँ चूँकि ये मुल्क है, है लैंग्वेजेस के तनव्वो वाला मुल्क है, यहाँ एक से ज़्यादा ज़बानें बच्चे बोलते हैं, तो लिहाजा इंक्लूसिव लैंग्वेज बैकग्राउंड होता है उनका, और वो ज़्यादा लैंग्वेजेस जो स्कूलों या उसमें लैंग्वेज डेवलप की जाती हैं उनकी, वो भी इंक्लूसिव उनकी प्रैक्टिसेस होती हैं। Bilingualism and multilingualism in India, Pakistan और इंडिया का तकरीबन बैकग्राउंड एक ही है, और children in India grow up with bilingual environments और मल्टीलिंगुअल एनवायरनमेंट्स। बायलिंगुअल से मुराद दो ज़ुबानों का बयक वक्त सीखना, और मल्टीलिंगुअलिज्म से मुराद है बयक वक्त कई ज़ुबानों का सीखना। सो, जहाँ बच्चे जो है वो वो एक्सपोज हो रहे होते हैं, यानी उनसा उनका सामना हो रहा होता है दो से ज़्यादा लैंग्वेजेस का, मल्टी लैंग्वेजेस का, अर्ली एज से ही, इब्तदा से ही, लिहाजा उनमें कोड स्विचिंग और language mixing is common practice. तो वो क्या करते हैं कि children switch codes between two languages और मोर लैंग्वेजेस, और वो कंबाइन मुख्तलिफ वर्ड्स को आपस में कंबाइन कर लेते हैं मुख्तलिफ लैंग्वेजेस के और बोलते हुए कॉन्शियसली या unconsciously. Language development in early childhood, critical role of early language development in India. तो जो अर्ली चाइल्डहुड में भी लैंग्वेज डेवलपमेंट में बड़ा ये क्रिटिकल रोल अदा करती है ये, और उनकी डेवलपमेंट होती है as it lays foundation for literacy, communication skills and cognitive development. तो लिटरेसी स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स और कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो उनकी ज़हनी नशोनुमा, लैंग्वेज इन सब में बहुत अहम किरदार अदा करती है। और exposing to multi languages in their early years, जब उनको बच्चों को इब्तदाई सालों में ज़्यादा लैंग्वेज सिखाई जाएंगी तो वो उनकी कॉग्निटिव फ्लेक्सिबिलिटी को एनहांस करती हैं और वो बायलिंगुअलिज्म यानी कम अज़ कम दो ज़ुबानों में महारत हासिल कर लेते हैं। रीजनल लैंग्वेजेस एजुकेशन, तो regional language education study in their mother tongue और रीजनल लैंग्वेजेस।
तो जो उनकी स्टेट्स में या उनके सूबों में उनकी जो इब्तदाई एजुकेशन है वो उनकी रीजनल लैंग्वेजेस जो उनकी उस एरिया की लैंग्वेज है उसमें सिखाई जाती हैं। और it foster effective language development, ये इब्तदा से जो वो प्रैक्टिस उनकी जब लैंग्वेज डेवलप होती है तो उनमें ये एक इफ़ेक्टिव लैंग्वेज डेवलपमेंट की प्रैक्टिसेस उनमें पैदा की जाती हैं। गवर्नमेंट के जो इनिशिएटिव्स हैं और एजुकेशन पॉलिसीज़ जो हैं वो भी सपोर्ट करती हैं रीजनल लैंग्वेजेस को, और रीजनल लैंग्वेजेस को प्रमोट करने के लिए टेक्स्ट बुक्स हैं, लैंग्वेज प्रोग्राम्स हैं एंड कल्चरल फेस्टिवल्स, यानी गवर्नमेंट इन सब चीज़ों का अहतमाम करती है उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट के हवाले से। English language education, significance of English as an additional language in India. India में पाकिस्तान के बरक्स जो इंग्लिश है वो एडिशनल लैंग्वेज के तौर पर uh, सिखाई जाती है, ख़ास तौर पर उनकी कम्युनिकेशन हायर एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ में uh, इसका बहुत अहम रोल है। और English language teaching in schools develop English proficiency among students, तो स्कूलों स्कूल के लेवल से ही उनमें इंग्लिश की महारतें पैदा की जाती हैं। और role of English language teachers and resources is support English language development. तो टीचर्स, इंग्लिश टीचर्स का और जो वो हाँ सपोर्ट्स उनको फराहम की जाती है, रिसोर्सेज फराहम की जाते हैं, इसका बड़ा अहम रोल है उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट में। Language assessment and support, language की असेसमेंट के लिए स्टैंडर्डाइज टेस्ट है, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट हैं, स्केल्स हैं और दूसरे इवैल्यूएशन मेथड्स इस्तेमाल किए जाते हैं। लैंग्वेज सपोर्ट्स प्रोग्राम हैं सच एज रेमेडियल क्लासेस है और लैंग्वेज इंटरवेंशन स्ट्रेटजीज। इंटरवेंशन से मुराद ये है कि उनको कोई उनका कोई प्रॉब्लम है या उनको नई चीज़ सिखानी है तो उसके लिए कोई इंटरवेंशन दी जाए, कोई या नया तरीका उनको सिखाया जाए। और इंक्लूसिव एजुकेशन प्रैक्टिसेस, तो वहाँ भी इंक्लूसिव एजुकेशन प्रैक्टिसेस सिखाई जाती हैं और वो उनमें एक लैंग्वेजेस डाइवर्सिटी और उनके जो स्टूडेंट्स की नीड्स के मुताबिक होती है उसके मुताबिक उनको सिखाया जाता है। Digital tools and language development, अब टेक्नोलॉजी का दौर है, डिजिटल टूल्स और टेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल है वो बढ़ता जा रहा है इंडिया में भी और दुनिया में भी। और educational apps, online language learning platforms ये यूज़ किए जाते हैं, इंटरैक्टिव प्लेटफॉर्म्स हैं और इंटरैक्टिव मीडिया और resources for language acquisition and literacy skills, ये सब इस्तेमाल किए जा रहे होते हैं। लेकिन इंडिया में इनके लिए एक्सेसिबिलिटी का चैलेंज है, क्योंकि इंडिया बहुत बड़ी पॉपुलेशन वाला मुल्क है, तो वहाँ तमाम बच्चों के लिए लैंग्वेज की के लिए जो टेक्नोलॉजी ऐप्स हैं उनका की एक्सेस सब के लिए ये फ्राहम करना मुश्किल है। तो ये है लैंग्वेज का जो पर्सपेक्टिव है, ये इंडिया में लैंग्वेज डेवलपमेंट की जो प्रैक्टिसेस हैं उन पे मैंने आपसे बात की है।